कैसे आप लोग तो हम लोग पढ़ रहे हैं सर auditing auditing के अंदर हम लोग पढ़ रहे vouching verification vouching verification के मैंने पहले कुछ videos upload कर दी है वो आप देख सकते हैं जाके और यह लगबग सर मैं 4th video upload कर रहा हूं vouching verification पर vouching verification पढ़ने से पहले जैसे कि मैं हर वीडियो से पहले बता रहा हूं गाइस आप लोगों को ध्यान रखे का basic आपके बहुत strong होने चाहिए और basic strong नहीं होंगे तो गड़ बढ़ हो जाएगी basic में आते हैं आपके audit procedure user audit evidence audit techniques और assertion यह आपके बहुत मजबूत है तो आप इन questions को अचे समझ पाएंगे relate कर पाएंगे और आगे बढ़ पाएंगे एक बात मता दू मैंने आपको सिखा है यह बहुत ही प्यारी technique और वह technique है कि सबसे पहले आपको चूज करना है main word फिर आपको चूज करना है general word और फिर आपको चूज करना है main word के साथ secondary word जो explanation बनेगा और last में fourth point में हम लोग लिख सकते हैं कोई भी AS, essay या कोई भी आपका section etc तो general word होंगे आपके examine, clarify, obtain, see, यह सारी चीज़े main word आपके dependent करते हैं कि आप किसकी vouching verification कर रहे है, supporting word dependent करते हैं कि main word क्या होगा और आपके AS और essay depend करते हैं कि आपके बास question किस part का है, किस चीज का है, right guys, इस principle को follow कीजी और vouching verification में आप लोग स्कोर कर पाएंगे अच्छे number, चली, मैं आप लोगों को दिखाता हूं कि कौन सा question जो है, वो पढ़ने वाले है, RTV आपके इसर में बैटके भी solve कर रहा हूं आपके साथ, और यहां पे हम लोग पढ़ेंगे machinery acquired under hire purchase system एक बात बच्चों मैं आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से चाहूंगा कि आप सब के सब मुझे जितने लोग देख रहे हैं, लगबग 100 कॉमेंट तो नीचे करो, बताओ कैसी लग रही है आपको वाउचिं की वीडियो, लेकिन भाई आप जज इसी basis पर करें कि आपका और इसके बाद यह वाला screenshot भी आप जो है वो क्लिक कर सकते हैं, तो टोटल मिला के चार पॉइंट है, वाउचिं वरिफिकेशन हमेशे 4 पॉइंट ही पूछे जाते हैं, आईए, देखते हैं, क्या है ये, तो भाई, मशीन के क्वाइट अंडर हायर परचेस, मैंने निकाले बैलने शीट, ये चार में वर्ड आप इनके आगे पीछे, मैं कैसे इनकी कहाणी बनाना शुरू करता हूँ, तो सबसे पहला है, हमार पास में वर्ड अपुरूवल, और देखिए, जनल वर्ड इसके साथ क्या जूड़ेगा, और जनल वर्ड है इसका एक्जामिन, एक्जामिन करना है, हाँ, क्या एक्जामिन करना है, अब अप्रूवल कहाँ पर मिलेगा आपको, इसके लिए हम लोग बोलेंगे, सर, M.O.M.B.M, minutes of meeting देखेंगे, किसके board meeting के देखेंगे, तो higher purchase पर जब भी कोई आपके machine require हुई है, first of all, we have to check, or I should use the word examine the approval, and how we are going to examine the approval, minutes of meeting and board meeting के through, अब guys, जरा मैं यहाँ आपको दिखाता हूँ, इसका interrelation, देखिए, आप यहाँ पे एक तरह से IC चेक कर रहे हैं, यानि के TOC कर रहे हैं, यानि के compliance procedure चेक कर रहे हैं, कैसे चेक कर रहे हैं, आप inspection वाली audit technique लगा रहे हैं, इससे आपको audit evidence विलेगा, कि मित्रों, हर इस internal control के हिसाब से follow हो रही है, या नहीं हो रही है, और तब ही जाके हम बता पाएंगे, कैसे IC सही है या नहीं, और IC सही है या नहीं, इससे बता चल पाएगा, कि भाई, हमारे आगे के substantive procedure, कितनी detail में जाने वाले हैं, audit risk इतना है, और बहुत सारी बाते, और बहुत सारी बा कर सकते हैं, अभी हमारे पास android only option है, यानि कि android phones पे चलेगा, और आप काफी उसका फाइदा उठा सकते है, right, कहां पे हमारी website, neeracharuraclasses.com, हमारी website कौन सी, यह कैसा कोशन पूछा आपने मुझ से, यह देखिए, यह जा रही है, रस्ता हमारे website के तरफ, यह गया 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 ग पूशिश करते हैं, next point है, higher purchase agreement, main word आगे, higher purchase agreement, इसके साथ general word में क्या चोड़ रहा हूँ, आप कुछ भी लिख सकते हैं, जरूरी नहीं, जो मैं लिख रहा हूँ, यह जो आईसन लिखा, वो ही लिखे, आप लिख सकते हैं, check, आप लिख सकते है, examine, याद रखे, audit technique कौन सी ल इसको carefully examine करना है, अब additional point, हमने इसमें क्या क्या note करना है, description of machinery, ठीक है, description of machinery के साथ हम लोग क्या ओर locate करना चाहते है, cost of machinery, फिर उसके बाद हम लोग देखेंगे, higher purchase charges कितने है, and terms of payment क्या है, और rate of purchase क्या है, देखिए कितने प्यार से हो गया, हमारे जर्नल वर्ड क्या था, come on general word क्या था, examine, main word क्या था, higher purchase agreement, higher purchase agreement में क्या के ढूड़ोगे, description of machinery, cost देखेंगे, higher purchase की हम साथ साथ में cost देखेंगे, higher purchase charges देखेंगे, terms of payment देखेंगे, and rate of purchase देखेंगे, लीजे, अगला point आता है, recording का, recording कहा पे बेटा, balance sheet में, आपके P&L में, जहां पे भी आपके financial statement की recording की है, अब यहां पे हम क्या करेंगे, एक keyword यूज कर सकते है, general word यूज कर सकते है, check, अब क्या check करने वाले, check whether asset acquired under a higher purchase system, are recorded at full cash value or not, तो higher purchase में, जो भी हम समान खरीते हैं, उसे हमें full cash value पे record करना होता है, साथ ही साथ में, हमने corresponding liability भी show करनी होती है, बस, ठीक है, तो check recording, recording किस full cash value, and corresponding, and corresponding, corresponding, corresponding क्या लगाएंगे, साथ मजली बताओ मुझे, come on everyone, put your hands up in the air, हाहा, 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 बोल दो बेटा, corresponding liability, ठीक है, पहले 4 पॉइंट नीचे कॉमेंट से जरूर क्लिखना, approval, higher purchase agreement, recording and shown in balance sheet, लीजिए, अब shown in balance sheet को सर में क्या बोल सकता हूं, मैं इसे प्यार से disclosure भी बोल सकता हूं, यहां पर भी हम बोल सकते है, ascertain, examine, check, कुछ भी लगाईए, मैं examine लगा देता हूं, verify लगा दो, कुछ भी लगा दो, कि भाई, balance sheet में जो शोना चाहिए, वो साथ-साथ, proper narration के साथ, अब इसका क्या हो गया, show in balance sheet with appropriate narrations, with appropriate narrations, right, appropriate narration के साथ अपने बताना है, कि भाई, disclosure जिसाब समझते हैं, कि एक तो full disclosure, full ownership नहीं है, पहला disclosure तो यही होगा, full ownership is not there, with the entity, right, तो सबसे लिम बतायेंगे, full ownership जो है, वो नहीं है, interest कितना है, यह सब narration में लिखा होगा, आपके balance sheet में जो आप असेट दिखाएंगे, क्यो ज़रूरी है, sir, financial statement में साथ चीज़ disclose करना, ठीक है, interest label दिखाएंगे, interest कैसे debit होता है, क्या होता है, और यह भी दिखाएंगे, कि इंटरस्ट जो है, वो interest account में debit होता है, ना के asset की cost में, not in the cost of asset, not in the cost of asset, लीजी, तयार होगे, sir, अपना answer, यही चीज़े है, sir, इसी तरीके से vouching अंदर marks score कर सकते हैं, आने वाले question, sir, मैं portal पे upload करूँगा, specifically उन बच्चों के लिए, जिन्होंने मारा super 80 marks का package ले रखा है, और भी बहुत सारी चीज़े हैं, जो मैं portal पे upload करने वाला हूं, तो आप लोग में असार जोड़ सकते हैं, portal पे, और बस, that's it, share एक आदा question में, और आभ यहाँ पे upload करूँ, इस त इक हा दिया कि मचली कैसे बगड़ने हैं, खुद पकड़ो, खुद खाओ, right guys, thank you very much, stay connected, stay head, जैहिंद, और हाँ सीखते रहें, क्योंकि सीखना बन तो जीतना बन, वीडियो को लाइक करना ना भूले, नीचे comment box में जो जो मैंने बूला, comment करना ना भूले, और चैनल को कर सब्सक्राइब नहीं के तो सब्सक्राइब करें और घंटी भी वाजाएं, ताकि हम आप से रोज मिलने आएं, बाबाए